ये वीडियो में हम हाइपोथेसिस टेस्टिंग में सैंपल को कैसे सिलेक्ट करते हैं और अप्रोप्रिएट सैंपल के हिसाब से सिंबलाइजेशन कैसे रहेगा और कौन सी मेथड यूज़ करके हम डिसीजन लेंगे, ये सारा डिस्क्रिप्शन तो डेप्थ में अभी नहीं देखेंगे क्योंकि वो तो बहुत लॉन्ग हो जाएगा, बट जस्ट समरी टाइप list कर रहे हैं। तो उससे क्या होगा, एक रोड मैप मिलेगा कोई भी एग्जाम्पल कैलकुलेशन करने में। <coughs> सॉरी, ठीक है। सो सबसे पहले यहाँ हमें ध्यान ये रखना है कि दो टर्म्स को अच्छी तरह से समझना है कि <coughs> पॉपुलेशन क्या है एंड सैंपल क्या है, ठीक है। तो पॉपुलेशन का मतलब जनरल फुल डेटा कवर करेंगे हम। फॉर एग्जांपल फुल सिटी का डेटा हमें चाहिए तो सिटी है वो हमारी पॉपुलेशन हो जाएगी, ठीक है। सो एक वर्ड के पॉपुलेशन का मतलब होगा पॉपुलेशन, है ना। तो पॉपुलेशन का मतलब फुल डेटा, है ना। और अगर हम स्मॉल डेटा इसमें से कलेक्ट कर ले तो उसको हम बोलते हैं सैंपल, ठीक है, ओके। अब ऑब्वियसली हम जब भी ऑब्जर्वेशन करते हैं तो पॉपुलेशन का डेटा तो हम ऑब्जर्व नहीं कर सकते क्योंकि ये तो बहुत ज़्यादा स्केल पे डेटा होता है। तो उसमें से हम थोड़ा बहुत सैंपल्स कलेक्ट कर लेते हैं और उसमें कैलकुलेशन करके जो भी रिजल्ट आता है वो यहाँ जनरलाइज कर देते हैं। तो सिलेक्शन प्रोसीजर ऐसी होती है कि पॉपुलेशन में से हम निकालते हैं सैंपल, सैंपल पे हम कैलकुलेशन करके डिसीजन लेते हैं और जो डिसीजन सैंपल से डिसीजन मिलेगा उसको हम बाद में पॉपुलेशन पे ही जनरलाइज कर देते हैं। इसीलिए आ, हम जो कैलकुलेशन करते हैं वो हंड्रेड परसेंट करेक्ट होगी ही ऐसा नहीं बोल सकते, है ना। इसमें थोड़ा बहुत गैप रखना पड़ेगा। इसलिए जब भी हम कैलकुलेशन करेंगे उसमें लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस रखते हैं, depend upon the data, sample किस तरीके का है उसके हिसाब से थोड़ा रिलैक्सेशन रखना पड़ेगा, उसके बाद हम अप्लाई करेंगे, है ना, ओके। सो स्टेटिस्टिकल एनालिसिस में ऑब्वियसली हमें मीन चाहिए, फिर प्रोबेबिलिटी uh, चाहिए, फिर स्टैंडर्ड डेविएशंस चाहिए। तो ये सारी बेसिक टर्म है ना, तो सिंबलाइजेशन में भी बहुत इंपॉर्टेंट डिफरेंस समझ में आना चाहिए, अदरवाइज फार्मूला में गड़बड़ी हो जाएगी, ठीक है। सो अगर हम प्रोबेबिलिटी की बात कर रहे हैं, सो पॉपुलेशन का डेटा है तो प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस के लिए हम कैपिटल पी यूज़ करेंगे और सैंपल में प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस के लिए हम स्मॉल पी यूज़ करेंगे, है ना, ओके। और पॉपुलेशन में प्रोबेबिलिटी ऑफ फेलियर के लिए हम कैपिटल क्यू यूज़ करेंगे, सैंपल में प्रोबेबिलिटी ऑफ फेलियर के लिए हम स्मॉल क्यू यूज़ करेंगे, ठीक है। और जो प्रॉपर्टी है P plus Q one होगा, वो तो यहाँ भी वन ही होगा, यहाँ भी वन होगा। सो यहाँ हमारे पास capital P plus capital Q equal to one होगा और यहाँ हमारे पास small p plus small q equal to one होगा। ये तो फार्मूला जनरल है, चाहे पॉपुलेशन हो चाहे सैंपल हो। ओके, फिर आता है मीन। सो पॉपुलेशन का मीन है तो हम सिंबल कैपिटल म्यू रखेंगे और सैंपल का मीन है तो हम सिंबल रखेंगे एक्स बार। ठीक है, ओके। और अगर हम बात कर रहे हैं एसडी की, स्टैंडर्ड डेविएशन, तो सिग्मा पॉपुलेशन के हमें पॉपुलेशन डेटा है तो हम सिग्मा साइन रखेंगे और सैंपल का डेटा है तो स्मॉल एस, एस डी का स्मॉल एस साइन रखेंगे। ठीक है, and I think probability, mean and S D, इतना डेटा I think sufficient है। ठीक है, ओके, सिंबॉलिकली बस इतना ध्यान रखना है। अब कई बार हमें क्या करना पड़ेगा, एक नहीं दो सैंपल कलेक्ट करने पड़ेंगे, तो उस वक्त हमारे पास दो प्रोबेबिलिटीज होंगी, दो मीन होंगे, दो एस डीज होंगे, तो उस वक्त हम वन टू से डिफरेंस कर सकते हैं। पी वन पी टू दो सैंपल है तो दोनों सैंपल के लिए probability P one P two से लिख सकते हैं, यहाँ X one bar X two bar से लिख सकते हैं, यहाँ एस वन एस टू से लिख सकते हैं। ठीक है, पॉपुलेशन तो सिंगल ही होगी और पॉपुलेशन भी दो है तो capital P one capital P two वो करके हम लिख सकते हैं, mu one mu two S D one sigma one sigma two. ठीक है, ओके। अब यहाँ मेनली हमारे पास total I think eleven methods है। अब इलेवन मेथड में दो ग्रुप में हम डिवाइड कर देंगे। ठीक है, और यस नंबर्स क्या आएगा ना, सैंपल नंबर, पॉपुलेशन नंबर तो होगा नहीं, सैंपल नंबर है तो उसके लिए हम सिंबल यूज करेंगे स्मॉल एन, है ना, कि कितना ऑब्जेक्ट हम सैंपल में कलेक्ट कर रहे हैं उसको बोलेंगे स्मॉल एन, है ना। और पॉपुलेशन के कितना ऑब्जेक्ट है वो तो हमें पता नहीं चलेगा, बट अगर कहीं इंफॉर्मेशन है तो हम उसको कैपिटल एन बोल देंगे। बट याद रहे बेसिक स्टेटिस्टिक्स में कैपिटल एन का मीनिंग कुछ अलग है। कैपिटल एन का मतलब क्या होता है, समेशन ऑफ फ्रीक्वेंसीज, बट यहाँ ऐसा नहीं है। ठीक है, और मोर ओवर जितनी हम मेथड डिस्कस करने वाले हैं उसमें कहीं शायद ये आएगा भी नहीं, है ना। हमें जस्ट सैम्पलिंग कैलकुलेशन में ही एन की जरूरत पड़ेगी, उसको हम स्मॉल एन बोल देंगे। ओके, अब मेथड जो मैंने बोला अप्रॉक्स इलेवन मेथड्स हम देखने वाले हैं, बट उसमें दो पार्ट हो जाएगा, small sample and large sample, है ना। So small samples and large या बिग सैंपल्स।
अब पता कैसे चलेगा कि कोस किस टाइप के सैंपल है उसको हम स्मॉल सैंपल बोलेंगे, किस टाइप का सैंपल है उसमें हम लार्ज सैंपल बोलेंगे, क्योंकि हमारे पास जो पॉपुलेशन का डेटा है उसमें से इसको तो हम तहकीकात कर नहीं सकते, इन्वेस्टिगेशन इसमें नहीं कर सकते। तो हम क्या करेंगे, उसमें से थोड़ा बहुत डेटा कलेक्ट कर लेंगे, है ना। फॉर एग्जांपल अगर कंप्यूटर्स हम चेक करना चाहते हैं, किसी कंपनी का कंप्यूटर है वो चेक करना चाहते हैं, क्वालिटी चेक करना चाहते हैं, एक्स वाई जेड जो भी चेक करना चाहते हैं, तो ऑब्वियसली पाँच दस पंद्रह बीस कंप्यूटर से हम सिलेक्ट करेंगे, है ना। थाउजेंड कैलकुलेटर लेके तो हम सिलेक्ट ये इन्वेस्टिगेशन कर नहीं सकते, ठीक है, क्योंकि बड़ा ऑब्जेक्ट है, है ना। ओके, बट अगर मान लो कि छोटी छोटी चीज़ें हैं, जैसे कि कोई डायोड, सर्किट कैलकुलेशन के हम डायोड या ट्रांजिस्टर, ऐसे कोई स्मॉल सा सर्किट का कंपोनेंट है वो हम टेस्टिंग करना चाहते हैं, है ना। तो उस वक्त हम thousands and crore of production हो रहा है, उसमें से पाँच ट्रांजिस्टर ले लो, पाँच डायोड्स ले लो और सिलेक्ट कर लो, तो, तो वो डिसीजन को हम पाँच डायोड को सिलेक्ट करके उसका जो डिसीजन मिलेगा उसको thousands of crore of diodes में ये डिसीजन हम अप्लाई नहीं कर सकते। समझ में आ रहा है? तो उस वक्त हमें बहुत ज़्यादा क्वांटिटी सिलेक्ट करनी पड़ेगी ऑब्जर्वेशन के लिए, तो उसके बाद हम पॉपुलेशन में अप्लाई कर सकते हैं, है ना। तो जब ज़्यादा लेना पड़ेगा सैंपल्स तब हो जाएगा लार्ज सैंपल, ये टेक्निक हम यूज़ करेंगे, और कम क्वांटिटी है तो हम स्मॉल सैंपल टेक्निक यूज़ करेंगे। बट कन्फ्यूज़न ये अभी भी होगा कि कितने सैंपल में एन, एन साइज कितने लेंगे तो उसको हम स्मॉल बोलेंगे, या कितने लेंगे तो लार्ज बोलेंगे। तो उसका एक रफ लिए ऐसा बोल सकते हैं कि थर्टी, अगर थर्टी से ज़्यादा है एन की वैल्यू थर्टी या वैसे थर्टी से ज़्यादा है तो ही हम उसको लार्ज सैंपल बोलेंगे, और थर्टी या थर्टी से कम है, लेस और इक्वल टू थर्टी है तो हम उसको स्मॉल सैंपल बोलेंगे। बट याद रहे इसको रिजिडली फॉलो नहीं करना है, ये जस्ट रफ आइडेंटिफिकेशन है, है ना। सो 99.9% में तो यही वर्क करेगा, बट यस कहीं rare of the rare case में ऐसा होगा कि लेस देन टेन है, लेस देन थर्टी है, तो भी हम लार्ज सैंपल कैलकुलेट करना पड़ेगा, ठीक है। और rarest of the rare case होगा, है ना, इसलिए मैं परसेंटेज दे रहा हूँ 99.9% केसेस में हम ये लिमिट थ्रू जा सकते हैं, है ना। डिफरेंस इससे आराम से कर सकते हैं, कब लार्ज सैंपल कब स्मॉल सैंपल। अब चलिए जल्दी से हम उसको लिस्ट आउट कर देते हैं कौन कौन सी मेथड्स है। ओके, सो पहले हम लार्ज सैंपल्स डिस्कस कर लेते हैं। ओके, ओके, अब लार्ज सैंपल में सबसे पहली जो मेथड आने वाली है वो है single proportions method. Single proportions, ठीक है, तो प्रोपोर्शंस का मतलब होता है प्रोबेबिलिटी। तो अभी हमें जस्ट सिंगल प्रोबेबिलिटी दे दी होगी, या नहीं दी तो प्रोबेबिलिटी हम कैलकुलेट भी तो कर सकते हैं, है ना। बेसिक प्रोबेबिलिटी में हमने देखा कैसे प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट कर सकते हैं। सो चाहे पॉपुलेशन का डेटा दिया है तो पॉपुलेशन की प्रोबेबिलिटी हम निकालेंगे, सैंपल डेटा दिया है तो सैंपल की प्रोबेबिलिटी हम निकाल देंगे, और प्रोबेबिलिटी मिल जाती है और कुछ कोई डेटा हमारे पास नहीं है, जस्ट प्रोबेबिलिटी है, ठीक है, तो उसका यूज़ करके हम जेड कैलकुलेट कर सकते हैं। बेसिक हमें पता है कि सैम्पलिंग टेस्टिंग में फाइव स्टेप मेथड है, ऑलरेडी हमने वीडियो बना के रखा है, है ना। पहले क्या होता है नल हाइपोथेसिस, फिर अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस, फिर टेस्ट स्टेटिस्टिक्स, फिर critical value and finally decision, ठीक है। तो जो टेस्ट स्टेटिस्टिक्स है जेड कैलकुलेट करने की प्रोसीजर, उसमें हम नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन को फॉलो करने वाले हैं, ठीक है। तो जेड कैसे कैलकुलेट करते हैं, उसमें मिनिमम रिक्वायरमेंट जो है वो डेटा हम सिंगल मीन से, सिंगल प्रोपोर्शन से निकाल सकते हैं और बाद में वो स्टॉप स्टेप फॉलो करके डिसीजन दे सकते हैं। ओके, सो ईजीएस्ट सिंपलेस्ट मेथड ये है सिंगल प्रोपोर्शन मेथड। अब कई बार हमारे पास क्या होगा, हो सकता है कि दोनों का प्रोपोर्शंस दिया हो, पॉपुलेशन का प्रोपोर्शन यानी कि पॉपुलेशन की प्रोबेबिलिटी दी है एंड सैंपल की प्रोबेबिलिटी दी है, ठीक है। तो उस वक्त हम डिफरेंस ऑफ प्रोपोर्शंस निकालेंगे, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि दो सैंपल दे देंगे आपको, समझ में आ रहा है, दो सैंपल दे देंगे और दोनों सैंपल की प्रोबेबिलिटी भी होगी, तो हमारे पास दो सैंपल की दो प्रोबेबिलिटी होगी, तो उस वक्त भी हम difference of proportions method use कर सकते हैं। सो सेकेंड वेराइटी है या मेथड है वो है डिफरेंस ऑफ प्रोपोर्शंस, ठीक है। तो जब हम एग्जाम्पल का स्टेटमेंट रीड करेंगे तो हमारे थोड़ा सा आइडिया आ जाएगा कि हमारे पास तो दो प्रोबेबिलिटीज है, है ना। फिर यह पॉपुलेशन एंड सैंपल की हो सकती है या दो सैंपल की भी हो सकती है, तो उस वक्त हम ये मेथड यूज़ कर सकते हैं। Third one is a difference of means, यानी कि हमारे पास दो मीन्स होंगे, है ना, मीन वैल्यू होगी, मीन डेटा होगा, और नहीं है तो दो हम निकाल भी तो सकते हैं, है ना। मीन कैसे निकालने हैं वो बेसिक स्टेप में हम ऑलरेडी देख चुके हैं। तो पॉपुलेशन डेटा है, सैंपल डेटा है, तो दोनों का मीन भी हम निकाल सकते हैं, तो बाद में हम difference of means method use कर सकते हैं। या फिर मान लो हमारे पास दो सैंपल है, तो दोनों सैंपल के हम मीन निकाल सकते हैं या दे देंगे, तो उसके बाद हम difference of means method use कर सकते हैं। So third one is difference of means method. और उसके बाद है डिफरेंस ऑफ एस डी, यानी कि मीन डेटा नहीं दिया है, एस डी दिया है, स्टैंडर्ड डेविएशंस दिए हैं, ठीक है। सो पॉपुलेशन एंड सैंपल का स्टैंडर्ड डेविएशन दिया है, या फिर दो सैंपल के एस वन एस टू, है ना, सिंबल एस रहा है और वो दिया है, तो हम difference of S D method हम यूज़ कर सकते हैं, difference of S D standard deviations, ठीक है। बस Single proportion, difference of proportion, अभी single mean, yes single mean, ठीक है, डिफरेंस ऑफ मीन है वो तो ठीक है, बट सिंगल मीन मेथड भी है, यानी कि जस्ट सैंपल का आपको मीन दे दिया होगा, नहीं दिया तो हम कैलकुलेट भी कर सकते हैं, तो उस, उस वक्त हम सिंगल मीन मेथड यूज़ करेंगे। तो टोटल ये लार्ज सैम्पलिंग के लिए हमारे पास फाइव मेथड्स है, ठीक है, single proportion, single mean, difference proportion, difference mean and difference of S D. Okay, तो उसकी फार्मूला क्या होगी वो डेप्थ में हम इंडिविजुअल वीडियो बनाएंगे, क्योंकि एक मेथड पे हम एक वीडियो, अ, बनाएंगे आज बाद में फार्मूला के साथ विथ एग्जांपल्स, तो और क्लियरिटी हो जाएगी। ओके, सो इंडिविजुअल, अ, वीडियो में हम देखेंगे हर एक मेथड के बारे में डेप्थ में। अब स्मॉल सैंपल में क्या है, तो स्मॉल सैंपल में मेनली तीन मेथड है। तीन मेथड कौन कौन सी है वो मैं पहले यहाँ लिस्ट आउट कर देता हूँ। एक है, अ, student T test, T test है एक, अ, दूसरा है F test, F test, and third main जो, अ, हेडिंग्स है वो है psi square test, psi square test. अब टी टेस्ट में अगर देखें तो अगेन तीन वैरायटीज है। वो तीन वैरायटी क्या है? ओके, सो फर्स्ट वैरायटी उसमें अगेन सिंगल मीन मेथड है, सिंगल मीन, ठीक है। सो इसमें ऐसा है कि टी टेस्ट बोला होगा, ठीक है, क्योंकि स्मॉल सैंपल में पता तो चल जाएगा हमें कि स्मॉल सैंपल कब यूज़ करना है, बट उसमें तीन मेन वैरायटी है इसलिए बोल देंगे यूजिंग टी टेस्ट। तो बाद में आपको देखना है कि सिंगल मीन मेथड अप्लाई करनी है या दूसरा वैरायटी है वो डिफरेंस ऑफ मीन्स है, डिफरेंस ऑफ मीन्स मेथड है, and third one is coefficient, correlation coefficient, correlation coefficient R, है ना। वो कैसे कैलकुलेट करते हैं वो सब डेप्थ में हम देख चुके हैं बेसिक स्टेट में, है ना, और सब वीडियो भी हमने बना के रखा है, क्लियर नहीं है तो आप रिफर कर सकते हो, ठीक है। सो अगर टी टेस्ट लिखा है तो बाद में देखना पड़ेगा कि तीनों में से कौन सी मेथड अप्लाई होगी, तो किस टाइप का डेटा आपके पास अवेलेबल है उसके हिसाब से हमें मेथड सिलेक्ट करनी पड़ेगी, ठीक है। अगर सिंगल एक ही डेटा का मीन दिया है तो ये मेथड में जाएंगे। अब दो डेटा है, दो सैंपल है या पॉपुलेशन एंड सैंपल है तो डिफरेंस ऑफ मीन मेथड में जाएंगे, या जो भी हम कैरेक्टर्स को ऑब्जर्व कर रहे हैं उसका कोरिलेशन कोफिशिएंट are दिया है तो ये मेथड में हम जाएंगे, ठीक है। अब टी टेस्ट में रेशियो ऑफ वेरिएंसेस एक ही मेथड है, रेशियो ऑफ वेरिएंसेस। अब वेरिएंसेस, वेरिएंस का मतलब क्या है वो भी अगेन हम ऑलरेडी डिस्कशन कर चुके हैं, है ना, बेसिक स्टेट में। सो क्लियरिटी नहीं हो तो रिफर कर सकते हो आप। बट मीनवाइल वेरिएंस क्या है, एसडी का स्क्वायर, ठीक है। तो रेशियो ऑफ वेरिएंस फार्मूला है, तो यानी कि आपको पास दो वेरिएंस दे देंगे, या दो वेरिएंस नहीं है तो दो एसडी दे देंगे। एसडी को हम कन्वर्ट करेंगे रेशियो वेरिएंस में, और वेरिएंस का रेशियो लेके भी हम ये मेथड यूज कर सकते हैं। और third one is chi square test. अब साई स्क्वायर टेस्ट में अगेन दो वेराइटी है। आ, वो दो वेराइटी में फर्स्ट वेराइटी है वो goodness of fit, goodness of fit, and second one is independence of attributes. बड़ा नाम है उसका, छोटा नाम है याट्स कोरिलेशन, याट्स कोरिलेशन या इंडिपेंडेंस ऑफ एट्रीब्यूट्स, ठीक है। सो साई स्क्वायर टेस्ट में ये दो वैरायटी है। तो ये पूरा रोड मैप है कि कितनी मेथड है हमारे पास, five six seven eight nine and ten and eleven, ठीक है, टोटल इलेवन मेथड्स हैं। तो हर एक मेथड पे डेप्थ में हम वीडियो बना के रखने वाले हैं विथ एग्जांपल्स, सो वहाँ और क्लियरिटी हो जाएगी अगर कोई डाउट क्वेरी कन्फ्यूजन है तो। बट याद रहे ये सारी की सारी प्रोसीजर फाइव स्टेप मेथड है, है ना। तो पहला स्टेप कौन सा होगा, नल हाइपोथेसिस, दूसरा अल्टरनेट हाइपोथेसिस, तीसरा टेस्ट स्टेटिस्टिक्स, चौथा क्रिटिकल वैल्यू और फिफ्थ डिसीजन, है ना। सो फाइव स्टेप मेथड में, फाइव स्टेप प्रोसीजर में हर एक मेथड में हम डिसीजन दे सकते हैं कि क्या किया जाए आगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में हर एक मेथड के साथ।